इस वीडियो में है एक्सेल की 101 शॉटकट कीज और इसको पढ़ाने के लिए मैं नहीं लूँगा आपसे कोई फीज आई नो इट वाज बैड जोग पर राइमिंग इतनी बैड नहीं थी जी हां आज के वीडियो में मैं आपको बताने आ लाओ एक्सेल की एक से बढ़कर एक 101 शॉटकट कीज जो आपको बहुत ही जानना जरूरी है और वो आपको बना देंगे एक्सेल के अंदर जी हां सुपरफास तो बना देंगे लेकिन साथी में आप अपने ओपिस में कुछ इस तरह से फील करोगे तो अगर आप सीखना चाते हैं एक से बढ़कर एक एक्सेल की शॉटकट कीज तो ये वीडियो पूरा देखिए सीधी बात नो बक्वास चलिए ये वीडियो शूर करते हैं खास मैं सतिश लेंड मोर चैनल में आप सबका स्वावित करता हूँ लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बता हूँ कि आप अगर नहीं हो मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकों पे पी क्लिक कीजिए अब ये करना क्यों है क्योंकि इससे मेरे वडियो की नुटिक्शन आपको टाइम पे मिल लेगी और आप कंपिटर में स्मार्ट बढ़ोगे डैपिनेटली स्मार्ट बढ़ोगे तो कीजिए ना सब्सक्राइब और बेल आइकों पे क्लिक चलिए आप बढ़ते आज के टॉपिक के और तो दोस्तों 101 शॉटकर की जो हम सीखने वाले उससे सबसे पहली शॉटकर की क बताने के लिए मैं आपको सबसे पहले बताओ कि इसमें से कुछ शॉटकर की को पहले से पता हो सकती है लेकिन कौशी पता है कौन सी नहीं पता या तो विडियो देखने के बाद समझ मैंका होती वह सारी एक साथ पिक कर लिए जो बिगिनर से उनको भी यूज हो जाए जह एडवांस लेवल पे एकसल सीख रहे हैं उनको भी यूज हो जाए ऐसे सारी शॉटकट की मैंने इस वीडियो में डाली है तो अगर आप एडवांस एकसल जानते तो भी आपको वीडियो देखना ही है अगर आप बीगिन ओसो तो भी देखिए क्योंकि आपको बेजिक भी स्क्रीन के उपर आपको दिखाया दे रहा है मैं यहां पर जो मुंबई है बस इस मुंबई को यहां पर मैं टाइप कर देता हूं और मुंबई टाइप करने के बाद मैं कंट्रोल इबटन प्रेस करूंगा क्या हो रहा है इसमें से मुंबई जो टेक्स्ट है मतलब आपको दिखाए दे रहा हैरे लेव said का पिक हो गया चली मैं आपको और एक ग्जम्पल के साथ दिखाता हूँ यहां पर रैट साफ में मैं नंबर लिग देता हूँ और यह जो नंबर है इस में से है यह पिन कोड में से मतलब मुझे यह पिन कोड अलग करना है तो मैंने लिख दिया और Ctrl E बटन प्रेस कर दिया तो आपको दिखाए दे रहा है फ्लैश फिल करता क्या है Ctrl E यह उसकी शॉटकट की है और फ्लैश फिल करता है कि अच्ड़्यर करता है इसकी शॉटक है इसकी शॉटकर टीजस करता है फिलाल तो ये flash fill पहली shortcut की थी हमारी अब बढ़ते दूसरी shortcut की क्यों हो तो दूसरी shortcut की में मैं आपको बताओ कि यहाँ पे बहुत सारी sheets आपको दिखाए दे रही है sheet में से मुझे एक sheet में से दूसरी sheet में जाना है तो मैं mouse से click करके जाता हूँ लेकिन मैं अगर control page down और page up button प्रेस करूँगा तो मैं एक sheet से दूसरे sheet में move कर सकता हूँ दिखाए दे रहा है आपको page up and page down control के साथ page up और page down करने के उपर आप एक sheet से दूसरे sheet में यहाँ पे jump कर सकते हैं तो आप बढ़ते तीसरी shortcut की की और तीसरी shortcut की is selection के लिए अगर मैं चाहता हूँ यहाँ से right side में मैं select करूँ तो मैं shift और right arrow प्रेस करूँगा इस तरह से selection हो जाएगा या फिर मैं चाहता हूँ यहाँ से तो shift और down arrow प्रेस करूँगा मतलब keyboard से अगर मुझे selection करना है तो shift और down arrow राइट आरो लेट आरो यह एरो यूज करके आप सिलेक्शन को राइट ले सकते हैं मतलब माउस की जरूत नहीं पड़ेगी यहाँ पे दोस्तों सिंपल है ना शिप्ट के साथ आप arrow, उपर selection, शिप्ट के साथ down arrow, नीचे selection, तो इस तरह से shift यूज़ करके आप selection को कर सकते हैं, यह थी हमारी तीसरी shortcut की अब बढ़ते हैं, चोथी shortcut की क्या है, मैं आपको बता दाओ, simple, अभी आपने select किया था particular cells, लेकिन मुझे एक particular row select करना है, तो जो भी row में अपने cursor रखा है, suppose row number 5 में मेरा cursor है, मुझे इसे select करना है, तो मैं shift space करूँगा, दिखाय दे रहा है, shift space से वो entire row select होता है, आप कोई भी row में cursor रखिए, shift space, वो entire row select हो जाएगा, और पाच्वे नमबर पे है, control space, पाच्वे नमबर shortcut की है, control space यानि column select, तो आपको simple, समझ में होगा, column select करने के लिए, उस column में cursor रखना है, control space प्रेस करना है, वो column select हो जाता है, shortcut की number 6, अच्चा, अगर पूरा sheet select करना है, तो control, shift और space कीजिए, पूरा sheet select हो जाएगा, वैसे control A है इसके लिए, लेकिन मैं आपको बताओ कि control shift space से भी पूरा sheet select होता है, पूरे rows और करसर इस cell में है, मैं home प्रेस करता हूँ, तो उसका left most जो cell है, वो select कर लेगा, जैसे A column के अंदर A6 cell यहाँ पे select हो चुका है, अब देखिए मैंने cursor रख दिया है, यहाँ पे college जो दिखाई दे रहा है, E5 cell के अंदर, और मैं home प्रेस करता हूँ, तो वो directly left most cell उसे select कर लेता है, खाली home प्रेस करने से आप left most cell को select कर सकते हैं, अच्छा, आठवे नंबर पे मैं आपको बताओ कि अगर आपका cursor यहाँ पे कई भी और अगर आप control home करते हो, तो directly cursor first cell पे jump करेगा, control home याद रखना है, first cell पे jump करने के लिए, और 9 नंबर के shortcut की मैं यहाँ पे मैं बताओ, आप को की control end अगर आप प्रेस करते हो, तो directly आप जहाँ पे आपका last selection है, sale है, जहाँ पे last type है, वह आप ए करसर आ जाता है, control home first में आ जाएगा, control end आपको दिखाए दे रहे है, last में आ जाता है, so control home and end, 8 and 9 नंबर की shortcut की है, अब shortcut की number 10, shortcut की 10 में आती है, page up और page down, हमने control page up और page down किया था, एक sheet में से दूसरे sheet में जाने के लिए, लेकिन worksheet के अंदर खाली page up और page down आप प्रेस करते हो, तो क्या होता है, देखिए, यह scroll होते जा रहे है, मैं page down प्रेस कर रहा हो, तो नीचे नीचे हम scroll होते जा रहे, आपको दिखाए दे रहे है, यह scroll कैसे होगा, अ यहाँ पे मैं page down, page up, press करूंगा, तो यह नीचे scroll करने के लिए आपको use है, मतलब scroll bar अगर आपका नीचे चल रहे है, mouse का तो आप यहाँ पे page up और page down पटापट कर सकते हैं, नीचे scroll होने के लिए, अच्छा, 11 नंबर shortcut की में यहाँ पे आपको बताओ कि अगर मैं page up और page down क तो alt के साथ अगर press करूंगा, तो यह right and left मूँगा, जैसे alt page down मैं press करूंगा, तो right side में मूँगा है, दिखाए दे रहे है, screen right side में चली जा रही है, और alt page up करूंगा, तो left side में आएगे, एक particular screen, एक 10-15 column के साथ यहाँ पे मूँगा है, दिखाए दे रहे हैं, so आप ऐसे भ करते कैसे हैं, मैंने आपको अब भी दिखाया था, shift करके shift down arrow press करते हैं, यह हमने देखा था, लेकिन अगर मैं यहाँ पे f8 button press कर दूँगा, और उसके बाद down arrow खाली press कर दूँगा, तो मुझे shift के साथ selection की जरूत नहीं पड़ेगी, मतलब आपको क्या करना है, यहाँ पे स प्रेस करूँगा, उसके बाद right arrow press करूँगा, आपको दिखाया दे रहा है, बस एक ही arrow से और उसके बाद down arrow press कर रहा हूँ, एक ही arrow की से यहाँ पे यह selection हो रहा है, मुझे shift button press करने की जरूत नहीं पड़ी है, लेकिन इसका selection हटाने के लिए, फिर दे मुझे दुबारा effect कर shortcut की 13, अगर आपको workbook को close करना है, तो shortcut की 13 में my 3 shortcut की use करता हूँ, जैसे मैं यहाँ पे पहले एक WORKBOOK नए लेता हूँ, और यहाँ पे नए workbook को close कर के दिखाता हूँ, Ctrl W, Ctrl W से close होता है, फिर से मैं नए workbook की लेता हूँ, और मैं चाहता हूँ कि इसे close करूँ, लेकिусов के अ CTRL W CTRL F4 और ULT C शॉटकट की नंबर 14 बहुत इंट्रेस्टिंग है आइम शूर कि यह बहुत सरे लोगों को पता नहीं रहेगा अब बाद में लिग देना मुझे कमेंट शेक्षन में की पता था की नहीं है फिलाल मैं यहाँ यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ इस सेल पर और यह पता हूँ क्या हो रहा है वो लास्ट कमेंट जो थी वो रिपीट हो रही है सो लास्ट कमेंट रिपीट करने के लिए आपको F4 बटन प्रेस करना है यानि कि जो फॉमैटिंग रहेगी या कुछ भी रहेगा वो यहाँ पर इस टेक्स के उपर एपलाई हो जाएगी इंट्र और में बढ़ते हैं शॉटकट की नंबर 15 में मैं आपको बता हूँ कि यहाँ से आप नई worksheet इंसर्ट कर सकते हैं लेकिन शुप्ट है बेसिक शॉटकट की आपको पता रहेगी लेकिन फिर भी मैं या पर बतानी के पोशिश करूँगा च्योंकि जो बीगिनर से उनके लिए यूसपुल रहेगी तो यहाँ पर यह डेटा अगर आपसे गलती से डिलीट हो गया तो इसे आप कंट्रोल-z से अंडू करते हैं शॉटकट की नमबर 16 में यह था शॉटकट की नमबर 17 इसे आप दुबारा रिडू कर सकते हैं कंट्रोल-y यानि कि अपने अंडू किया उस प अप 11 था नई वर्कबुक नया वर्कबुक लेने के लिए कंट्रोल-N करेंगे तो यहाँ पर नया वर्कबुक आ जाता है और इसे क्लोज करने के लिए तो मैंने आपको बता रिया था कंट्रोल-W अलड़री शॉटकट की नमबर 19 में कंट्रोल-o ओपन करना मतलब पहले अ कंट्रोल-s यानि की कोई भी वर्कबुक आपने बनाया उसे सेव करने के लिए कंट्रोल-s यहाँ पर नया वर्कबुक में लेता हो SO2 को पता होता है ने लेकिन सेव के अलावा तकी साटक नमर 21 में मैं आपको बताओ कि save ads, जैसे कि ये excel shortcut की 101 की file मैंने already save करके रखी है, लेकिन मैं चाता हूँ इसे दुबारा save करूँ, तो दुबारा save करने के लिए मैं करूँगा क्या, यहाँ पे simply मैं app 12 button press करूँगा, मतलब कोई भी file multiple time save करना है, तो आपको app 12 की जरूद होती है, और app 12 button press करते ही, save ads का dial up box आता है, यह जरूरी है, क्योंकि इस file को आप duplicate बनाना चाते है, या इसका location बदलना चाते है, save का, तो आप एक और coffee उसकी बना के रख सकते हैं, इस तरह से app 12 करके, app 12 button भूलना नहीं दोस्तो, save ads, shortcut की number 22 में मैं आपको बताओ की control P button अगर आप प्रेस करते हो, तो print के लिए print preview आ जाता है, और यहां से आप print और अगरा कर सकते हैं, वैसे भी print की जो settings है, अगर आपको सीख नहीं है, तो print से related एक specially video में ने बनाया था, जिसको मैं description में जरूर दे दूँगा आपकी लिए, Excel में print professionally कैसे करते हैं, आपको नहीं पता है, तो description में एक video है, जिसमें मैंने यह सारी settings detail में explain की है, कि एक office में Excel को print करते समय, आपको क्या-क्या क्या रिजा सकती हैं, और उसमें क्या-क्या solution हम कैसे निकाल सकते हैं, यह मैंने उस video में बताया, जरूर देख लेना, फिलाल तो यह shortcut की number 22 थी, अब बढ़ते हैं 23 की तरब, shortcut की number 23 में मैं आपको बताओ कि Excel में आप कई-पे अटक गए हैं, तो वैसे भी मैंने बहुत सारी problem की solution बताया है, आप internet open तरके उसका solution देख सकते हैं, मतलब YouTube पे मेरा learn more channel सर्च करके, लेकिन मैं आपको बताओ कि Excel से ही आपको help लेनी है, तो आपको बस F1 प्रेस करना है, F1 यह है हमारी 23 number की shortcut की जिसे Excel में help open हो जाता है, चलिए मैं आपको प्रेस करके दिखा देता हूँ, यहाँ पे दिखाय दे रहा है आपको help open हो चुका है, इस तरह से आप यहाँ पे बहुत सरे formulas and functions भी सीख सकते हैं, अगर आप self study करना जानते हो तो वो interesting है दोस्तों, F1 ज़रूर एक बार करके देखिएगा, shortcut की number 24 की बार यह है, हमारी बहुत सरी spelling mistake होती है, क्योंकि English हमारी mother tongue नहीं है, तो भाईया, होगी mistakes क्योंकि हमारी English mother tongue होती है, तो हम नहीं करते हमारी तो हिंदी mother tongue है, वैसे हम हिंदी में भी इतना professional नहीं बोलते, कुछ वाड़ी English के उठा लेते हैं, है ना, मैं ऐसा मज़ा कर रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर अगर आपकी कोई mistakes होती है, तो उसके लिए simple shortcut की है F7, जो कि यहाँ पर spelling and mistakes correct करने के लिए आपको help करेगी, चलिए मैं आपको यहाँ पर प्रेस करके दिखा देता हूँ, जैसे यहाँ पर आपने लिखा एक counter word, और इस counter word को computer करना था, तो आपको करना है यहाँ पर F7 प्रेस, F7 प्रेस करते ही वो एक dialogue box बताएगा, और उसमें आपको suggestion देगा, कि भई आपने जो लिखा है, वो हमारे dictionary में नहीं है, तो आपको करना क्या है, इसमें से एक word choose करना है, और जो भी अच्छा लगे, मतलब जो भी अच्छा नहीं लगे, जो भी appropriate आपको जो type करना तो लगे, उसको आप change कीजिएगा, यहाँ से आप simply कर सकते दोस्तों, है ना interesting, ओके that's it, इसके बारे में मैं इतना ही कहना चाहूंगा, shortcut key number 25 में है calculate, F9 प्रेस करके आप calculate कर सकते, F9 कैसे होगा मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे जो formula type की है, अगर इस formula के अंदर के sales को मैं select करके, मैं चोटा सा formula ले रहाँ, explain करने के लिए यहाँ पे, और अगर आप कोई भी formula में, अंदर के sales select करके range के, F9 प्रेस करते हो, तो आपको उसके अंदर, कोई भी formula में इसे देख सकते है, वो चाहिए VLOOKUP का हो, या कोई और formula हो, जो formula के अंदर की values explore करने के लिए, बहुत useful है दोस्तो, F9 इस shortcut की को ज़रूर याद रखना है, F9 को हम बोलते calculate, लेकिन F9 करने के बाद, इसे दुबारा लाने के लिए Ctrl-Z करना है, एंटर नहीं प्रेस करना है, अगर एंटर प्रेस करोगे, तो formula में problem हो जाएगा, Ctrl-Z प्रेस करके उसे दुबारा जैसे था, वेसे स्तिती में लाना है, और एंटर बटम प्रेस करना है, याद रखे, F9 प्रेस करने के बाद, एंटर नहीं करना है, क्यों मैं आपको दिखा दिता हूँ, अगर आपने इसे सिलेक किया, और आपने इसे F9 प्रेस कर दिया, F9 प्रेस करने के बाद, एंटर प्रेस किया, तो इसके अंदर की सेल जो होती है, वो इस तरह से आ रही है इस formula में अब यहां पर range में मैं कुछ भी changes करता हूँ तो यहां पर यह changes होने वाले नहीं हैं क्योंकि वो formula edit हो गया है तो f9 प्रेस करने के बाद दुबारा ctrl z प्रेस करके उस formula के अंदर के जो content है वो range है वो तुरंत लाओ और उसके बाद enter button प्रेस क तो तुरंत अभी ctrl z प्रेस करके होगा नहीं आपको अभी range select करने पड़ेगी तो यह थी shortcut key number 25 shortcut key number 26 में यह shortcut key सबको जरूर पढ़ सकती है इसे use की जिएगा जरूर alt v z करेंगे तो एक zoom का dialogue box आता है जो कि आपके excel के sales को बढ़ा या छोटा करने के लिए useful होता है excel में maximum zooming होता है 400 minimum होता है 10% याद रखना है और up and down arrow press करके आप यहाँ से कोई भी zooming level select कर सकते नीचे custom में जाकर आप zooming level type भी कर सकते है 350 मेंने type किया zoom वाउ alt v z यह 26 number की shortcut key है हमारी इसमें से आपको zooming level select करना है वो आप select कीजे enter कीजे that's it shortcut की number 27 अगर आप alt press करते हो तो होता क्या है alt press करने से उपर home tab insert tab page layout tab formulas tab data tab review tab इनके लिए क्या क्या shortcut keyboard पे available है वो आपको दिखाए देता है और अगर आप app 10 press करते हो तो भी वही होगा जो अभी किया था मैंने तो मैं यहाप 10 press करूँगा तो आपको दिखाए दे रहा है जैसे मैंने alt press किया था वही home tab insert tab page layout tab formulas tab data tab के लिए जो keyboard पे shortcut है अगर आप H press करते हो तो home के अंदर के सभी keys highlight हो जाएंगे जो कि आपको यहापे screen पे दिखाए दे रहा है तो simple है alt या F10 यह हमारे 27 नमबर की shortcut की जिससे होंगे आपके menu's के shortcut keys open आगे 28 नमबर shortcut की में है control F1 अगर आप control F1 प्रेस करते हो तो यहाँ पे ribbon गायब हो जाता है आपको यहाँ पर preview में दिख रहा है यह ribbon जो होता है वो hide होता है हाइड और शो एक ही होता है वो directly मतलब control F1 पहले प्रेस करेंगे तो हाइड control F1 दुबारा प्रेस करेंगे तो हाइड शो हाइड शो हाइड शो आप इस तरह से control F1 से कर सकते है shortcut की number 29 में मैं आपको बताओ कि control shift यू प्रेस करने से formula bar यहाँ पे बड़ा चोटा होता है shortcut की number 30 में है control F9 जिससे होगा आपका workbook minimize control F9 जो workbook current चालो ही minimize होगा आपको दिखाए दे रहा है पीछे जो workbook था workbook 6 वो दुबारा यहाँ पे आ रहा है so control F9 से होता है minimize workbook shortcut की number 31 में मैं आपको बताओ कि आपके बस अगर ऐसा data है और आपने इसे select किया तो अगर आपको इसका chart बनाना है तो यहाँ पर बस आपको प्रेस करना है F11 तो F11 जैसे प्रेस करोगे यहाँ पर चार्ट बन के आएगा आप यहाँ पर नीचे देख भी सकते हैं नीचे देखिए पहले data में हमारा data था मतलब data में जो भी data मैंने रखा था और चार्ट 1 करके यहाँ पर चार्ट बन के आ रहा है जो कि यहाँ पर मैंने जो data select है उसे related तुरंत आ गया मुझे बस F11 प्रेस करना है चार्ट इंसर्ट करने के लिए और शॉटकट की नंबर 32 में मैं आपको बता हो कि अगर आपने Alt F1 कर दिया जैसे कि 11 से अलक चार्ट बनत हो कि यहाँ पर है Ctrl F जो कि आपको पता रहेगा यूज करते होंगे find यहाँ से आप कोई भी word find कर सकते हैं लेकिन आपको पता है कि single sheet में जो है सपोज यहाँ पर इस sheet में है वो तो हम ऐसे find कर सकते कि शोर करके लेकिन यहाँ पर एक option है जो कि आपको जानना बहुत ज़रूर और सब में मैं डूनना चाता हूँ expiry किदर है expiry तो expiry यहाँ पर find all पर मैं क्लिक करूँगा जहाँ जहाँ expiry रहेगी वहाँ पर कर सकते जंप हो रहा है कौँछे भी sheet में रहने दो वो आ जाएगा और यहाँ पर आपको दिखाए दे रहे कौँछे sheet में नीचे आ जाता है सो control app find के लिए होता है आप पूरे workbook में कैसे ढूनना है समझ गए होंगे control app को पूरे workbook में बहुत सरो लोगों को ढूनना नहीं आता है इसलिए यह shortcut की मैंने यह यह आपे share की तो यह पूरे workbook में आपको ढूनना आता था कि नहीं यह मुझे comment section में जरूर लिख देना आप बीच बिच में comment लिखा कीजी है तकि मुझे पता चलेगा कि आप video देख रहे हो फिलाल यह मुझे बताओ कि फिलाल मैं आपको shortcut की number 34 बताता हूं जैसे control app किया तो find आता है वैसे alt app अगर मैं प्रेस करूंगा तो file menu आ जाता है यानि कि file access करने के लिए आप alt app बटन प्रेस क कर सकते हैं alt app और alt h हमेशा है याद रखना है बहुत सारे shortcuts यह बहुत सारी जगों पर आपको यूज हो सकता है shortcut की number 36 में मैं आपको बताओ कि control tab यहने कि एक workbook से आप दूसरे workbook में यहाप स्विच हो सकते हैं आपको दिखाए तेरे open workbook जो भी है access shortcut की 101 मेरे open है control tab और दूस यहाँ पर मैं आपको बताओ कि control tab से एक workbook से आप दूसरे workbook में यहाँ पर jump कर सकते हैं switch हो सकते हैं shortcut की number 37 में shift f3 है shift f3 अगर आप प्रेस करते हो तो insert function का dialer box आता है अगर आपको कोई function insert करना जैसे vlookup या फिर sum या फिर maximum कोई भी है तो shift f3 की easy function का dialer box आता है और यहाँ से आप function insert कर सकते हैं वैसे इस function को बहुत सारे ultra options भी है alternate options भी है आपको पता रहेगा लेकिन यहाँ पर मैंने बताया कि shift f3 इसकी shortcut की insert function का dialer box आ जाता है जहां से आप कोई भी formula function insert कर सकते हैं आपके sale के अंदर shortcut की number 38 में है macro की shortcut की macro अगर run करना है आपने बनाए हुए macro run करना है तो alt f8 press करना है macro का dialer box आता है यहाँ से बने बने macros आप run कर सकते है create भी कर सकते है नाम देखें यहाँ पर create का icon highlight होता है और create भी कर सकते है फिलल मैं आपको बता हूँ कि macro अगर आपको सीखना है तो उसके तो पहले लिंक मैं दिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। मैने अल्रधी मैक्रोड से एल्धसे डाले हैं, कैसे बनाते हैं, मैं जुब होती हैं कि युक्त था करना आपके यहां पे भी भी यह बोलते विजुल बेसिक फॉर एप्लिकेशन जो स्क्रीन आपके सामने आ रही है यह कापी इंट्रेस्टिंग है एकसल में अगर आप कुछ प्रोग्राम करना चाहते हैं आपको करना चाहते हैं तो जरूर यह आपको सीखना चाहिए और विजुल बेसिक की सीरीज म मैं आपको बताओ कि control right arrow press करती है आप directly right side के cell में आ जाते control left arrow दिखाए देरे आपको और control down arrow direct bottom के cell में control up arrow जो जो last cell है उसमें move करने के लिए control left arrow, right arrow, control up arrow, control down arrow यह आप 40 number और 41 number की shortcut की use कर सकते हैं अगर आप एक cell आगे जाना चाहते तो वैसे right arrow करके जा सकते आप ऐसे लेकिन मैं आपको बताओ कि tap button press करके भी आप जा सकते हैं लेकिन पीछे आना है तो क्या करेंगे आप left arrow नहीं करना है shift tab भी कर सकते हैं shift tap करेंगे तो ऐसा previous cell पे jump कर सकते हैं आप tap बड़न से आगे जाना shift tap से पीछ आना यह 42 अब बढ़ते हैं shortcut की number 43 अगर कोई भी cell पे कई भी जम करना है आपको तो कोई भी cell पे जम करने के लिए आपको प्रेस करना है बस F5 जी हा F5 प्रेस करते हैं तो go to का dialogue वक्स आता है व go to से related जो भी settings है go to में यहाँ पे special icon है और go to special में क्या क्या चीज़े होती है इसके लिए भी मैंने वीडियो बना दिया है दोस्तों यह बहुत सीखना ज़रूरी है actually आपको Excel expert बना है तो go to special पे special यह सारी special चीज़े आपको सीखने पड़ेगी दोस्तों फिलाल go to का use तो मै जैसे मुझे इस date में 16 करना है तो मैं यहाँ पर directly type करने जाओंगा तो यह erase हो जाएगा आपको पता है ऐसे तो मैं करूंगा क्या एडिट एक्टिव सेल या एडिट एक्टिव फॉर्मॉला वहां पर फॉर्मॉला एडिट करने के लिए आप एडिट एक्टिव सेल उसको क पते बारे में कुछ कमेंट लिए सकते हैं इंक्लूडिंग फॉर्मॉला वगटेरा कुछ भीलबला लग सकते हैं मैंने कुछ नहीं यहाँ पर लेकिन कोई भी सेल में अगर कमेंट लखना है एडिट करना है उसकमेंड को तो श्यप्ट एपक्ट एप टु होता हैं प्रेश्ट यह तो बेजिक शॉटक्ट कि ना शॉटकट की नमबर 46 तो मैंने बताई 47 बीदाई कट और पेस्ट लेकिन 48 में आपको बताओ copy और paste किजिए ctrl c और ctrl v यह भी आपको पता ही होगा तो इस बेजिक शॉटकट की जो मुझे लगा बताने चाहिए लेकिन 49 नमबर की शॉटकट की ज़रू आपको पता नहीं रहेगी जैसे आप copy करते हो और ctrl और ctrl अल्ट भी करते हो तो 60 और बॉकस आ जाता है ctrl a June के मने वडियो बना दिया भीया हाठ लेगाव फार इटेछ ती तरफे और हम पौन्णा अब तक आप वीडियो देख रहें हो मतलब आप एक्सेल में एकक्सपरट बनना चाहती है यह उसका साइन है दोस्तो है आप सब क्यों मैं बदाई देता हूँ कि आपने 50 नमबर की शॉटकट की तक वीडियो देख लिया है आगे भी आप देखेंगे उम्मीद करता हूँ फिलाल अल्ट एंटर करके देखेंगे क्या होता है ये शॉटकट की नमबर 50 में होता क्या है कि अगर मैं यहाँ पे कुछ नाम लिखू जैसे मैंने नाम लिखा मेरा सतीश और धवले मुझे लिखना है तो मैं अल्ट एंटर बटन प्रेस करूंगा मैं नीचे सेल में लिख सकता हूँ तो एक ही सेल में अगर आप एंटर बटन डैरिक प्रेस करते हैं तो नीचे की सेल में करसर आ जाता है लेकिन आ इस लिश को यहां पर सिलेक कर रहा और यहां पर नाम टाइप करता हूँ इस नाम देने का क्या फाइदा होता है मैं आपको बता देता हूँ सबसे पहले इसको मैं नाम देता हूँ calculation मतलब इसका total हो चुका है मुझे range select करने के ज़रूत नहीं पड़ी तो जितने भी नाम मैं यहाँ पे assign करूंगा इस list के लिए वो सारे के सारे मुझे इसे app 3 में दिखाए देंगे जब आप formula type करेंगे याद रखिए जब आप formula type करेंगे तब आप app 3 करेंगे इस वगेरा नहीं चलेगा याद रखिएगा दोस्तों यह शॉटकर की नमबर 52 और 53 में मैं आपको बताओं कि 52 में यह है कि इस formula में suppose मैं यहाँ पे कुछ भी नहीं करना चाता हो तो मैं sk button press करूंगा तो यह cancel हो जाता है मतलब जैसे वैसे रह जाता है या फिर यहाँ पे मैंने कुछ type कर दिया और जो मुझे नहीं चाहिए था पहले चाहिए था जो पहले वाला data था तो escape button press करने से वो पहला वाला आ जाता है escape button बहुत useful है यह बहुत सरे लोग नहीं जानते है मतलब आपको गलती से आपके cell में कुछ भी type हो गया और आपको यह चाहिए तो इसे enter कर देना है यह 53 number के shortcut की है हमारी और अगर आपको नहीं चाहिए तो escape करना यह 52 number so 52 and 53 बहुत सरे लोग यूज़ करना नहीं जानते है escape button का ज़रूर यूज़ कीजिए एंटर करेंगे तो यह accept हो जाएगा इस cell में add हो जाएगा लेकिन escape करेंगे तो यह पुराना जो content हो टाइप मतलब दीखाए देगा escape मतलब cancel enter मतलब accept that's it shortcut की number 54 में है alt h h इससे क्या होगा इस cell को color आजाएगा देखिए मैं यहाँ पे बिना mouse से इस cell को अलग-अलग color कर सकता हूँ बस right arrow और left arrow गुमाओंगा और जो color चीए हो सेलेक करके यहाँ पे color apply करूँगा alt h h alt press करके h press कीजिए फिर से h press कीजिए यहाँ पे यह sequential shortcut की मतलब आपको alt h press करने के बाद फिर से दोनों shortcut की press रखनी की ज़रूत नहीं alt h press कीजिए दोनों को छोड़ दीजिए फिर से h ही press कीजिए यानि की fill color और shortcut की नंबर 55 में मैं आपको बताओ कि यहाँ पे अगर डेटा है मैं आपको दिखाता हूँ यह डेटा में बॉर्डर मैंने नहीं दिये तो मुझे बॉर्डर देना है तो मैं इससे select करूँगा select तो आप shortcut कीजिए कर सकते मैंने mouse से कर लिया फिलाल अप इसके लिए alt h b a कर सकते बी एने all border alt h b a मैं प्रेस करता हूँ यहाँ पे all border आ चुका है interesting इसे मैं अट्रेस्टिंग कर देता हूँ लिकिन आप outline border अप्लाई करना चाहते तो shortcut की नंबर 56 करना क्या है Ctrl shift और and press कीजिए Ctrl shift और and press करने से outline border आ जादी यहाँ पे देख सकते हैं अभी मैंने selection हटा दिया तो आपको दिखा दे रहा है बस outline border बाकी है जैसे यहाँ पे मैंने इस range को select किया Ctrl shift और and press कर दिया and press करने के बाद यहाँ पे यह outline border आ चुका है तो बस outline border के लिए Ctrl shift and और shortcut की score shortcut की number 58 जिसमें है Ctrl 9 row hide हो जाएगा देखिए रवी वर्मा hide हो गया Ctrl shift 9 रवी वर्मा शो Ctrl 9 hide Ctrl shift 9 show hide show okay Ctrl 9 यह 58 नंबर की shortcut की Ctrl shift 9 59 नंबर की shortcut की जिससे होगा row hide और unhide लेकिन अगर आपको column को hide करना है तो Ctrl और 0 प्रेस किजिए column hide हो जाएगा लेकिन column को unhide करने की unfortunately मुझे shortcut की पता नहीं मैंने Ctrl Z कर लिया है अगर आपको पता है तो description में जरूर लिखिएगा यह थी हमारी shortcut shortcut की number 60 अब बढ़ते 61 की तरब shortcut की number 61 में है कि कोई भी cell में अगर हमें format apply करना होता है तो हमें format sales का में escape यूज किया जाता है त्यान में रखिएगा दोस्तों Ctrl 1 यह थी हमारी shortcut की number 61 अब 62 62 number में अगर इस word को मैं strike through line apply करना चाहता हूँ shortcut की number 62 उसी के लिए बनी है फिलाल मतलब मैंने बनाई है Ctrl 5 प्रेस किजिए strike through और अगर आप इसे रिमू करना चाहते है दुबारा Ctrl 5 दिखिए को वर्ड अगर आपको ऐसा दिखाना की erase किया हुआ है cut किया है तो Ctrl 5 कीजिए Ctrl 5 दुबारा प्रेस किजिए remove कर सकते है तो यह थी shortcut की number 62 63 की तरफ बढ़ते है इस नंबर को currency format अगर apply करनी है मुझे तो Ctrl Shift और मैं यहां पे dollar sign apply करूंगा Ctrl Shift dollar यानि की currency apply कर सकते है आप इस तरह से currency आ रही है यह मेरा updated version है इसलिए डारेक्ली रूपीज साइन होके आ रहा है अगर आपका पुराना सर्वर्जन है तो आप यह dollar करके आ जाएगा दूस्तों पहले बता देता हूं मैं आपको Ctrl Shift और dollar यानि की currency sign apply करना शॉटकर की number 64 जो की एक Ctrl Shift percentage जो की यहां पे sell को percentage apply कर रहा है फिलाल तो इसको ज़रूरी नहीं है लेकिन आप करना चाहते हो तो आप कर सकते है तो Ctrl Shift percentage करने से ड्रेकली वो number percentage में convert हो जाते है प्रसंटेज साइन भी वहां पे apply हो जाता है shortcut की number 65 जिसमें है Ctrl Shift अगर hash आप press करते हो तो यहां पे उसको date format में convert कर देता है Ctrl Shift hash अगर आप press करते हो तो ड्रेकली date format में आपको उस number को देखने मिल जाएगा लेकिन यह ज़रूरी होता है जब आपका date number में दिखाए दे रहा है तो आप उसे Ctrl Shift hash कर सकते हो उसको date format में convert करन ना shortcut की number 66 जिसमें है Ctrl Shift और add the rate जो की time format बताएगा Ctrl Shift has से date था Ctrl Shift add the rate time format बताता है shortcut की number 67 जो की इसे वापिस number format में लाना है तो Ctrl Shift और exclamatory mark याने जो उपर exclamatory mark आपको पता है add the rate के बाजू में है उसे प्रेस करने से यह number format में आ जाता है और इसे दुबारा general format में चीज ऐसे पहले था तो shortcut की number 68 Ctrl Shift और Tilt बटन आप प्रेस करोगे Tilt बटन याद रखना है Ctrl Shift Tilt बटन प्रेस करोगे तो यह general format में आ जाता है बस that's it shortcut की number 69 में मैं आपको बताओ कि मैंने cursor नीचे रखा और उपर की cell में जो भी formula है जो भी content है वो नीचे चाहिए तो Ctrl inverted कोमा प्रेस किजिए आपको formula नीचे दिखाए देगा फिर यहां पे आ रहा है Ctrl inverted कोमा copy formula और copy content from above sales Ctrl inverted कोमा और अगर मैं यह formula बहुत सरे cell में फिल करना चाहता हूँ तो shortcut की number 70 का इस्तमाल कीजिएगा वो है Ctrl D fill down Ctrl D fill down याद रखिएगा shortcut की number 70 और 71 में हैं अगर यही मैं right side में फिल करना चाहता हूँ तो shortcut की number 71 Ctrl R right feel right am I right तो या Ctrl D और R आपके काम बहुत आसान कर देंगे जरूर याद रखिएगा 70 और 71 number की shortcut keys 70 number shortcut key में मैं बता हूँ कि हमने थोड़ी देर पहले इस range को edit कर सकते हैं बहुत सारी चीज़े आती है लेकिन पहले name manager के बारे में आपको पता होना चाहिए name manager dialog box आता है इसमें से आप इसे edit करना है तो edit कीजिए इस range का नाम बदल सकते हैं आपने जो range दी उसका जाती मतलब restore हो जाती है और दुबार control app 10 बड़म प्रेस करने से यह ऐसा चोटा बड़ा चोटा बड़ा अप कर सकते हैं वैसे इसके लिए alt space और r भी बनता है alt space और r और alt space और x करेंगे तो यह maximize हो जाएगा इस तरह से so control app 10 से भी यह कर सकते आप control app 10 control app 10, control app 10, control app 10 तो shortcut की number 73 मैंने आपको बताई कि control app 10 से आप इसे छोटा बड़ा कर सकते हो alt space r से अगर इसे छोटा करेंगे तो shortcut की number 74 यहाँ पे काम आ जाएगी जो कि alt space x से maximize हो जाएगा alt space r और alt space x से भी इसे restore करना alt space x याद रखना है alt space 7 में और x करेंगे तो maximize alt space 7 में r करेंगे तो restore यह थी 74 अब बढ़ते 75 तो 75 नमबर की shortcut कीज में है control app 9 यानि की minimize दिखाए दे रहे हैं आपको excel की file पूरी minimize हो गई है याद रखना है control F9 अगर आप प्रेस करते हो तो excel minimize हो जाएगा लेकिन अगर उसे दुबढ़ उपन करना है तो alt tap भी आपको करना पड़ेगा alt tap से यह open हो जाएगा याद रखिएगा so 75 number की shortcut keys है control F9 और अब तक आपने 75 number की shortcut keys complete की है इसका मतलब यह होता है कि आप expert से भी expert level की तरफ जा रहे हो और इसके लिए आपको मैं बदाई देना चाहूंगा कि आप excel में expert बनने के लिए ready हो इसलिए अब तक यह video देख रहे हो अब बढ़ते 76 number की shortcut key में है control F11 जिससे होगा एक macro नाम की sheet insert जो कि आपको दिखा दे रहे है अब इसका use क्या है मैंने macro की वीडियो में बता दिया है लेकिन macro नाम की sheet अगर insert करनी है तो control F11 याद रखना है जो कि directly macro नाम की sheet insert करता है normal sheet नहीं insert करता है राइट shortcut key number 77 में मैं आपको बताओ कि हम control O करते है लेकिन उसमें क्या होता है file open का dialogue box नहीं आता है तो हम या पर प्रेस करेंगे control F12 जिससे file open का dialogue box आपको directly मिलेगा क्योंकि control O से आपको file menu में चला जाता है और वहां पे आपको recent file वगरा वगरा मिलती फिर browse पे click करना पड़ता है इत कि टैब और ribbon दोनों भी हाइड करेगा आपके Excel को full screen बना देगा कैसे बनाना है याद रखिए control shift F1 दुबारा प्रेस कीजिए दुबारा आ जाएगा देखे control F1 से खली ribbon हाइड हो रहा था दिखाए दे रहे हैं आपको लेकिन control shift F1 जो कि आपके पूरे screen में tab और ribbon है वो सब आपको गायब कर देगा जादू कर देगा गायब करने के लिए ओ अब दुबारा लाने के लिए control shift F1 करना ना भूलिएगा और यहां पर फिलाल यह था 78 नंबर 79 की तरफ बढ़ते हैं शॉटकर की नंबर 79 में में आपको बताओ कि अगर आप पूरा गायब करना चाहते तो अल्ट वी यू करता हूं मैं हेडिंग में आपको दिखा देरा ABCD columns रोज दिख रहा है यह भी आप हेडिंग कर सकते विव मेनू से कर सकते मैं आपको दिखा देता हूं विव में जाईएगा और यहां पे हेडिंग अगर आप हाइड कर देते और अब अल्ट वी यू करते तो यह full screen हो जाता है और आप यह grid lines भी हैड करते हैं तो किसी को पता भी नहीं चलेगा यह excel में है यह तो यहां पे इस सेलेक्शन को नेम में करने मतलब इस सेलेक्शन को नाम देना चाहते हैं तो यहां पे इसको तुरंट नाम दे सकते हैं कैसे मैंने आपको बता यहां से आप नाम दे सकते हैं सेलेक्शन को range में नाम देना है इस रेंज को नाम देना है तो आप यहां से दे सकते हैं लेकिन आप Ctrl-Shift-F3 अगर प्रेस करते हो तो यहां पे वो पूछ रहा है कि नाम किसे top row से create करना है चलिए top row ओके तो यहां पे आपको कुछ दिखाए देगा मै मैं नेम तयर करना चाहता हूँ तो मैं Ctrl Shift F3 बटम प्रेस करूँगा और टॉप रो से मुझे इसका नाम तयर करना है तो ओके बटन जैसे मैं प्रेस करूँगा और फिर आपको यहां पे Ctrl F3 में नेम मैनेजर में दिखाऊंगा कि यहां पे City करके एक रेंज तयार हो चुका है तो नाम असाइन करने के लिए बहुत आसान तरीक आई है Ctrl Shift F3 शॉटकट की नमबर 80 अब शॉटकट की नमबर 81 की तरब बढ़ते हैं तो शॉटकट की नमबर 81 में हम जानते हैं जैसे मैं इस सेल में एक नाम लिखता हूँ लाइन मोड चैनल तो यहां पर नाम लिखने के बाद मैं प्रेस कर रहा हूँ अल्ट HW से यह होता है राप टेक्स्ट दिखाए देरे आपको राप टेक्स कैसे हो रहा है टेक्स्ट एक की नीचे एक आ आजाता है उस कॉलम में वह नहीं बैट रहा तो तो रोकी हाइट अल्ट HW यह थी 81 नमबर शॉटकट की शॉटकट की नमबर 82 में मैं आपको बताओं यहां पर आपको दिखाए देरी पाच शीट और मैं पाचो भी स्लेक्ट करना चाता हूँ तो च्ट्रोल शीप्ट और पेजडाउन अगर मैं बटन प्रेस करता हो तो यह शीट सेलेक्ट हो रही है है अगर मैं एक पेजडाउन तो यह खाली जंप होता है लेकिन प्रेस करते हो तो राइट साइड में स्लेक्ट होगी अगर प्रेस करेंग मैं आपको दिखा देता हूँ, सभी sheet में आ रहा है, तो एक sheet में अगर आपके पास कुछ formattings है, वो formatting अप्लाइ करते हैं, तो सभी sheet में आ जाएगी, control, shift, page up या page down आप करने से सभी sheet एक साथ select कर सकते हैं, आपको उसके लिए mouse की ज़रूत नहीं, वैसे हैं, mouse से कर सकते हैं, इस semi colon प्रेस करना है, यहाँ पर आपको मिलेगे shortcut की number 83 का result, date insert हो जाएगी, shortcut की number 84 में मैं आपको बताओ की control shift colon करने से यहाँ पर time insert हो जाएगा, control shift colon, time insert होता है, control colon से date insert होती है, shortcut की number 85 में है create table, shortcut की number 85 create table के लिए दो shortcut की है, एक है control T और एक है control L, तो control T, यानि कि इस data को select करके मै table में convert कर सकता हो, okay, या control L बटम प्रेस करेंगे तू भी हो जाएगा, table create करने का benefit क्या होता है, यहाँ पर यह format तो automatic apply होता है, filter का sign भी apply होता है, और मैं आपको यहाँ पर बताओ कि अगर आप यहाँ पर नीचे लिखते हैं, संजे, कुछ भी नाम लिखो, और आगे करने के बाद वो सारे sales को apply हो जाता, यह table create करने का benefit table के वैसे भी और भी बहुत सारे benefit जरा इसे देख लेना, shortcut की number 86 में मैं आपको बताओ कि कोई भी shit का नाम चेंज करना है, जैसे shit का नाम है data, और मैं change करना चाहता हो बेटा, तो करूँगा क्या, alt h or press करूँगा, alt h or press करन sheet का नाम चेंज कर सकते हैं, shortcut की number 87 में मैं बताओ कि Excel के data में से कोई भी particular data चेंज करना है, तो control h button press कीजिए, और control h button press करने के बाद आप यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, आपको नाम आ रहे हैं, उपर find और replace, find और replace सब को पता रहेगा, जैसे मुझे यहाँ पे किसी का surname change कर ना था, तो मैंने यहाँ पे replace all पे कर दिया, तो आपको दिखाए दे रहा है, कि शोर काले का सिंदे हो गया, तीन replacement जा जा काले था, वहाँ पे शिंदे हो चुका है, तो यह थी shortcut की number 87, जो कि है replace, control h press करने से, लेकिन अगर मैं यहाँ पे कोई website का नाम लिखता हूँ, और मै यहाँ पे आ रहा है, वैसी website का नाम Google, Yahoo, Facebook, जो भी है, वो type करके आप इसे hyperlink में convert कर सकते हैं, hyperlink दे सकते हैं, अच्छा hyperlink इतना ही नहीं करता है, hyperlink आप कोई workbook के लिए भी कर सकते हैं, place in this document भी है, और hyperlink के उपर already मैंने वीडियो बनाया, कितनी interesting चीज है hyperlink, यह भी आपक स्क्रीन पे आपको दिखाए दे रहा है, right corner में channel पे जाने के बाद search box आता है, अगर आप mobile पे देख रहो तो search box नहीं मिलेगा शायद, लेकिन आप अगर computer पे देख रहो तो आपको search box मिल जाता है, जहाँ पे आप search कर सकते हैं, shortcut की number 89 के लिए मैं आपको यहाँ पे formula type कर रह है, वो सभी sales highlight हो रही है, याद रखिए, control shift और open curly braces, simple है आपको दिखाए दे रहा है, अभी आप बोलोग यार यह तो ठीक है, अपने addition किया था अभी, तो यह addition किया तो यह sale है, लेकिन यह क्यों highlight हो रही है, क्योंकि यह sale इधर से आ रही है, दिखाए दे रहा है, यह जो answer ह है, 341, यह इसकी वज़े से आ रहा है, तो control shift open bracket से वो पूरा formula का network दिखाएगा, कि कोन से sales है, कोन सा formula आया है, कोन सा नहीं आ रहा है, सभी sales इसके उपर है, मतलग यह sales किन-किन sales की उपर depend है, वो सभी sales highlight होगी, अच्छा, अगर मेरा cursor यहाँ पर है, और control shift close bracket में करता हो, shortcut कि number 90, तो आपको इसमें समझ में आ रहा है, कि उस sales में अगर change होगे, तो कौन-कौन से sales में उस sales का formula involved है, तो याद रखिए कि यह sales में कोई formula नहीं है, लेकिन control shift close bracket करने से वो बता रहा है, कि इस sales में अगर change करेंगे, तो इन सारे sales में formula है, तो उसमें changes होने वाले है, यह interesting है, यह एक बार करके देखिएगा जरूर, shortcut की number 91 के तरफ बढ़ते हैं, अब बस 10 ही shortcut की बाकी ही दोस्तो, अब तक आपने वीडियो देखा है, इसलिए धन्यवाद, और आप देखिए, 91 में मैं आपको बता हूँ कि अगर आप we look up का formula लिख रहे हैं, और we look up के अंदर आपको arguments अगर इंसर्ट करने हैं, तो control shift A कीजिए, देखिए, सारे arguments से यहाँ पर दिखाए दे रहे हैं, मतलब formula के जो नीचे arguments आते हैं, मैं आपको दुबारा दिखाता हूँ, यहाँ पर मैं we look up formula लिख रहा हूँ, और we look up के नीचे देखिए, आप यह arguments आ रहे, आप यह उपर चा Alt-A-T, filter remove हो जाएगा, Alt-A-T से filter remove होता है, Alt-A-T से दुबारा apply होता है, मतलब Alt-A-T यह shortcut की याद रखना है, filter apply और remove करने के लिए, जैसे मैं apply कर रहा हूँ और remove कर रहा हूँ, आपकी screen पे आपको दिखाए दे रहा है, यह apply और remove होता है, filter apply करना, Alt-A-T, remove करना, Alt-A-T, अग अगर filter को apply करने के और कोई shortcut के आपके पास है, the comment section में जरूर लिख देना, मैं interest to do जानने के लिए दोस्तों, अगर इस data पे मुझे प्रेस करना है, तो इसके लिए मुझे प्रेस करना है, Alt-N, V, यह 93 number की shortcut की, Alt-N, V, अगर आप प्रेस करते हो, यहाँ पे आजाएगा, प्र पाइवर टेबल यहाँ पे create कर सकते है, इस data के उपर, तो पाइवर टेबल क्रेट करने के लिए Alt-N, V, याद रखना है, 93 number की shortcut, 94 number की shortcut की में आपको बताओ की, Alt-is-equal-to करने से directly auto sum यहाँ पे आ जाता है, auto sum, जो कि यहाँ से हम formula में से देते है, तो वही auto sum, Alt-is-equal-to press करने यह student data, और student data और कुछ भी data है, तो मैं इसे यहाँ से यहाँ तक merge करना चाहता हूँ, तो Alt-H, M, C, यह आप press करके merge कर सकते है, Alt-H, M, C, अगर keyboard पे आप press करते हो, तो यह margin center हो जाता है, दोस्तो, Alt-H, M, C, याद रखिएगा, कोई भी cell के अंदर के formula सारे देखने के लिए, आपको 96 नमबर का यह shortcut किया आना चाहिए, Ctrl-T, अगर आप press करने के लिए होता है, कई पे भी आपको अगर array तायर करना है, तो Ctrl-Shift-Enter करना है, जैसे मैंने frequency function पढ़ाया था, मेरे 31 Excel powerful formulas के अंदर, वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा हो, तो जरूर देखिएगा, मैं recommend क करूँगा, वो है 1 hour 75 minutes का वीडियो जिसमें मैंने 31 amazing formulas बताए, powerful formulas बताए, जिसमें सबसे पहला formula मैंने frequency बताए, और frequency के अंदर, Ctrl-Shift-Enter button press करना है, जो कि यहाँ पे आपको screen पे मैं दिखा रहा हूँ, Ctrl-Shift-Enter button press करने से array में convert हो जाता है, उसको detail में समझने के लिए आप ज Q से हम advanced filter apply करेंगे, जो कि हमारे 98 number की shortcut की, यहाँ पे आपको दिख रहा है, Alt-AQ press करेंगे, तो advanced filter का dialogue box आता है, और advanced filter क्या काम का है, मैंने वीडियो बना दिया है ना यार, चलि आगे बढ़ते हैं, अब बहुत सारी column में जब आप data लिखते हो, तो problem ही होता है, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है, name of student, और यहाँ पे इस column की size adjust नहीं हो रही है, तो इसके लिए 99 number की shortcut की press की जिएगा, Alt-H-O-I, जैसे आप Alt-H-O-I press करेंगे, Alt-H-O-I press करने के बाद, यहाँ पे दिखाए दे रहा है, column auto fit हो जाता है, Alt-H-O-I, अगर आप Excel में प्रेस करते हो, तो भा formatting आप यहाँ पे नीचे apply करना चाहते हैं, तो आपको यह press करना होगा, Alt-H-O-I press करना है, Alt-H-O-I press करने से यह उपर का जो है पूरा formatting आपके format painter में आ जाता है, mouse में देखिए, और यहाँ पे आपको बस click करना है, उपर की formatting नीचे आ जाएगी, Alt-H-O-I, format painter, अच्छा, इसक format clear हो जाता है, मतलब format उपर का copy करने के लिए मैंने बताया, और फिर clear करने के लिए मैंने बताया, Alt-H-E app, यह सारी shortcut keys आपको description में मैं दे रहा हो दोस्तो, जो भी shortcut keys आपको screen के उपर नहीं समझ मैं है, तो description से उस file को download करके आप practice कर सकते हैं, interesting shortcut keys है, 101 shortcut keys मैंने यहाँ पे बत लिखिए कि मैंने कौन से shortcut keys है, आपको अगर कोई और shortcut keys आ रही तो comment में जरूर लिखिए, मैं उम्मीद करता हूँ आप से कि आप कुछ न कुछ नए shortcut keys लिखेंगे और वो बाकी लोगों को भी useful रहेगी, तो बाकी लोगों से request है, तो comment पढ़िएगा, जिसमें कुछ और shortcut keys आपको जानने मिल सकती है, अगर किसी और ने लिखी हूँ तो, मेरा काम है आपके साथ information share करना, आपका काम ही दूसरों के साथ share करना, तो इसलिए आप भी share कीजिए, मैं भी share करूँगा, मिलते आगले वीडियों के अंदर, तब तक के लिए, हमेशा की तरह ये ही कोँगा, सीखते रहो, सीखाते रहो, मेरे चैनल के वीडियों देखते रहो, बाई बाई